हलो जहन दोस्तों आई स्टार्ट करते हैं आज का करंट अफेर्स सत्रे बारे दो हजार वाइस क्वेस्टन नूमबर वन है एक्स बिन वैक्स दो हजार वाइस यूद अब्यास किन दो देशों के मद्ध हुई है तो यह हुआ है भारत और बियत नाम के बीच एक्कुबैरन यूद अब्यास किन दो देशों के मद्ध हुई है एक्कुबैरन यह हुई है भारत और मालदीप के बीच नेक्स्ट क्वेस्टन नूमबर थ्री पिच बिलैक 2022 किन दो देशों के मद्ध आयुजित होता है इसका आयोजन आस्टेलिया में होगा और भारत इसमें सामिल होगा यानि कि क्वेस्टन आप से पूँछ सकता है कि पिच बिलैक 2022 का आयोजन कहां हुआ है तो आस्टेलिया में इसका आयोजन हुआ है खंजर युद्दव्यास किन दो देशों के मद्ध आयोजित होता है यह होता है भारत और किर्गिस्तान के मद्ध नेक्स्ट स्लीनेक्स का आयोजन किन दो देशों के मद्ध होता है तो स्लीनेक्स इसके नाम से ही पता लग रहा है स्री लंका और इंडिया नेक्स्ट ओप्रेशन देवी सक्ति किस से सम्बंदित है जो ओप्रेशन देवी सक्ति है ये अफ्रीक हमें फसे भारतियों को भारत बापस लाने के लिए चलाया गया था और ओप्रेशन गंगा यूक्रेन में फसे भारतियों को बापस लाने के लिए चलाया गया था नेक्स्ट भारत की किस परियोजना को बिश्व के दस पुनर जीवित प्राकृतिक कारीक्रमों में सामिल किया गया है ये किया गया है नमामि गंगे प्रोग्राम को नेक्स्ट नमामि गंगे परियोजना का उद्देश से क्या था इसके नाम से पता लग रहा है गंगा को स्वक्छ करने का इसका उत्यस सिथा Next अनुसूची 11 किस से सम्बंदित है और इसमें कितने बिसे हैं यह पंचायती राज से सम्बंदित है और इसमें टोटल 29 बिसे हैं Next Montreal Protocol किस से सम्बंदित है ये पहले भी बताया था ये ओजोन परस से संबंदित है और मॉंट्रिल कहां है कनाडा में इस्थित है next question number 11 ओजोन दिवस कब मनाया जाता है ये मनाया जाता है 16 सितंबर को next और 16 दिसंबर को क्या मनाया जाता है बिजय दिवस मनाया जाता है क्योंकि पाकिस्तान से बांगला देश को आजात कराया था भारत ने question number 12 पहले 5G टेस्ट वैड का सुवारम किया गया ये है परियोजना किस संस्थान के नेत्रत्त में विक्सिद हुई है तो ये IIT मद्रास के लीडर्शिप में विक्सिद हुई है question number 13 बिश्ट का सबसे बड़ा इस्थल अवरूद छेत्र कौन सा देश का है तो ये है कजाकिस्तान क्योंकि ये दुनिया का सबसे बड़ा लेंड लॉड कंटरी है next GST को किस सम्विधान संसोधन के माध्यम से जोड़ा गया GST को 101 Constitutional Amendment के माध्यम से जोड़ा गया और GST लाग हुई थी 1 जुलाई 2017 से अगर question पूछता है कि GST किस प्रकार का कर है ये indirect tax है next बिम्ब लेडन 2022 जीतने वाली महिला कौन थी ये रेवे के ना थी ये कजाकिस्तान की रहने वाली है और पुरुस का खिताथ किसने जीता है नोवाक जोकोविज ने जोकी सर्विया देश के रहने वाले है next भारत के लोग सबाद्यक्ष कौन है ओम बिड़ला next महला बिस्व मुक्केवाजी चैंपियंसिप में स्वाण पदिक हासल करने वाली पांचमी भारतिय महला कौन है ये हैं निकध जरीन next परमाणू बम किस सिद्दान पर कारी करता है ये परमाणू बम किस सिद्दान पर कारी करता है तो ये नाविकिये विखंडन पर कारी करता है अगर पूछे कि सूर्ये की जो उर्जा होती है वो किस सिद्दान के माध्यम से इखटी होती है तो उसको बोलते हैं नाविकिये सलयन उर्जा का सिरोध क्या है नाविकिये सलयन next अंतर रास्टी जैव विवित्ता दिवस का मना जाता है यह मना जाता है 22 माई को और 22 मार्च को मना जाता है विश्चु जल दिवस और 22 अपरेल को मना जाता है प्रतिवी दिवस और 22 माई को मना जाता है जैव विवित्ता दिवस अपको याद रखना इंपोर्टेंट रहे है प्रतिवी दिवस कम बना जाता है 22 अप्रहन को, जल्दिवस कम बना जाता है 22 मार्च को, 22 विश्चो स्वास्थे संगठन का नया मुख्य बैग्यानिक किसे नियुक्त किया गया है, तो ये बनाया गया है अभी नये जेरेमी फरार को, और डबलु एचो के हेड कौन है टेड रोस, डबलु एचो के स्थाफना कभ हुई थी, 7th April 1948 को, इसलिए बिश्चो स्वास्थे दिवस 7 April को मनाया जाता है नेक्स्ट, बिश्व स्वास्ते संगठन की इस्थाफना कब हुई थी? तो 7 अपरेल 1948 को, बिश्व स्वास्ते संगठन में कितने देश सामिल है? तो इसमें टोटल बन 94 कंट्रीज का ये संगठन है नेक्स्ट, माउंट एवरेस्ट पर सरवादिक बार फत्य करने वाली महला कौन है? ये हैं कीमा रिता सेरेपा नेक्स्ट, क्वार्ड में कितने देश सामिल है? इसमें 4 देश सामिल हैं भारत, जापान, आस्ट्रेलिया और इंडिया इंडिया, जापान, आस्टेलिया, अमेरिका, ये चार देशिस में सामिल इस्टेजू अब प्रोस्पेरिटी कहां इस्तित है, ये कैम्प गोड़ा स्टीडियम में इस्तित है दिल्ली का नया उपरा जिपाल कौन है, बिने कुमार सक्सेना नेक्स्ट, लेवेंडर फेस्टिवल कहां मनाया गया है, ये जम्मू कस्मीर में मनाया जाता है नेक्स्ट, बिस्टो का सबसे बड़ा एगुलू कैफे कहां इस्ताफित किया गया, ये जम्मू कस्मीर में इस्ताफित किया गया नेक्स्ट अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक करें तेंक्यू